मस्कार आप देख रहे हैं टाइंच न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचर इन दौर में लगातार आत्मात्या के मामने सामनी आ रहे हैं ताज़ा मामना गांधी रगर के पिछ परवत पर नाबालिक द्वारा जरीला पदार तका कर आत्मात्या की घटना को अंजाम दिया क है फिलाल पुलिस ने मर्ग कायम का जांच शुरू करती है इन दौर की गांधी ने का थाना शेत्र परवत पर एक नाबालिक द्वारा बेश सुद्ध अवस्था में देखा गया जिससे वहां पर दर्शन करने आए कुछ लोगों ने तुरिंत पुलिस को सूचना दी जिसक काफी हुनार थी वो घर से अपने दोस्त के यहां पर जाने का कहका निकली थी लेकिन वो पित्र परवत कैसे पहुंच गया और किस कारण से इस तरह का कदम उठाया है या पर उसके पीछे और कोई कारण है इसको लेकर पुलिस पूरे मामने में च्छानवीन में जुटी तो मेरे बालक का मेरे पास फोन आया पूने तीन नो डाई के बीच में बोले पापा फटा-फट पित्र परवत पर आओ गुमी का को कोई लेगी गया है उसका नाम गुमी का है और बोले उसको किसी ने कुछ खिला दिया है मैं वहां तक पहुचा जब तक यह मेरा बालक और हमारे घर में किरायदार भहिया है वो इसको गांधी नगर तक लेकर आ गया है महां पर आके देखा तो बहुत बद हवास थी कुछ बोल भी पापानी के लिए ती तो प्रिश्य में जैसे जैसे डाली उसको और बाटिया लेकर आए राम चंदनगर के पेले बाटिया ले कि नहां से हमने कार करी नहां लेका है तो अब लोग बाई पेसल हुए बापे उस बीशमों कप शांत हुई मेरे को यह भी नहीं पता चला अच्छा किस तरीके साय था क्या सब्सक्राइब मेरे को किसी ने कुछ खिला दिया है कोई पकड़ के ले जा रहा है और किसी ने कुछ खिला दिया यह कौन था क्या था कहां था जेंस था लेडिस थी यह हम लोगो कुछ नहीं दो बज़ें दो से डेड़ के बीच में घर से को कोचिंग के लिए बोलके गई था पाईजन खाने का एक मर्गा आया था उसके जहा कोटा बंगरदा पे विकास नगर है वहां के रहने वाले थे और कल शाम को सुझना मिली थी कल आये थे हम लेकिन कल पी-एम होनी पाया था फिर आभी पी-एम चल रहा है उसका अभी उसकी जहां चल रही है पीद्र परवत पर मैं साय गुपने रिक्षक प्रहला सिंग चोहां थाना गांधी नगरिना